ये सुन रहे हैं इसकी करादी करादी किस्ती आवाज यह हैं हमारी फ्राइस पिर बच्चों की चुटिया पढ़ने वाली बच्चों को हर रोज कुछ न कुछ स्जेक्स चाहिए ममा जी यह बना दो वह बना दो अरे भी प्रेशान अब आपको प्रेशान होने के जरूत नहीं बस हमें बनाने हैं घर में बच्चों की स्वादिस्ट हेल्दी फ्राइस यानि की बनाना फ्राइस बहुत बना लिया अपने सबजी भरता चटनी अब बच्चों की पसंद का तो हमें ध्यान रख नहीं हुआ क्यों कि क्या हैं बच्चों की हॉलिडेज हैं केले को हमें छील ल चंडे पानी में तुन दालते रहना है उसको धो दे दो से तीन इमने के बाद उसको इस तरह से कट कर ले कि ein tag करने के बाद मेंगेहां से एक पार्ट कि हमने आपट चार पार्ट किये लेकिन इससे जादा नहीं अब इन्हें हम डाल देंगे एकदम चिल्ड वाटर में थोड़ी देर के लिए रखेंगे पांच मिनट उसकी बाद निकाल करीं को हमें रखना है चन्नी में जिससे सारा पानी अच्छे से निकल जाए इतने में हम इसका एक तयार करेंगे क्या मिक् अब इसे हमने क्या करना इस तरह से स्प्रिंकल करना है हाथ से नहीं डालना है उससे क्या होगा कहीं जादा कहीं कम इस तरह से होगा आप चन्नी से डालेंगे चारों तरफ अच्छे से डलेगा इसकी कोटिंग बहुत ही बढ़िया से होगी उसके बाद ही आपको ये मज़ि तो जल्दी से लाइक करने में कोई पैसा तो लगता है नहीं है और चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे और बैल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा जिससे आने वाली कोई भी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुचे तो हम बात करें ते फ्रा को यह डार्क होगे है लेकिन तले नहीं चाते क्रिस्पी नहीं बनते तो इसलिए ध्यान डगना है मीडियम फ्लेम पर इसको मज़ेदार बनाने के लिए एक मसाला है इसमें रो मैंगो पाउडर चाट मसाला काली मिच पाउडर भुना वजीरे का पाउडर रेड चिली और इसमें भरपूर क्या होता है केल्सियम होता है हेल्दी है स्वादिस्पी है तो जल्दी से बनाईए और लाइक शेयर कीजिए कॉमेंट करना बिल्कुल न भूले